नमस्कार आप देख रहे हैं के शेनल और मैं हूँ आप के साथ सपनठाकुर्ट खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालेते हैं आज की सुर्खियों पर जो आपके अपनों तक पहुंचाए आपका प्यार नड़ने कोठीपुरा में प्रस्तावित एम्स के निर्मान थलका किया निरिक्षन का 48 महीनों में बन कर तयार हुआ है का एम्स बीजेपी ने कॉंग्रेस की रेली को बताया अस्तफर जवार भाकुर के अंसार सिर्फ सीएम को मिला रेली का फायदा कॉल्टिंगी ओडियो सिटी पर जांच की उठाई मांग हमीरपूर के वार नंबर आठ में कई महीनों से गहरा आईपे जल समस्या दर्जनों लोगों ने आईपे चिभा को सौंपात किया पर समस्या को जल दूर करने की लगाई कुहार और मंडी में शूर हुई स्पेक्टेक्रा की जुनियर रास्टे प्रत्योगिता देश के 27 राजियों के लगपस 57 की लाड़ी ले रहे हैं भाग दिसी मंडी ने किया प्रत्योगिता का शुभारम कोटीपूरा में प्रस्तावित एम्स 48 महीनों में बन कर तयार हो जाएगा इसका डिजाइन तयार करने से पहले इसकी जमीन का निक्षिन करना अनिवारे था ताकि अंतरास्चे स्तर के इस संस्थान का डिजाइन तयार करवाते समय वे इस बारे में विश्रग्यों को सुझाब दे सके ये बात केंद्य स्वास्ते मंत्री जगल प्रकाश नड़ा ने कोठीपूरा में एम्स की प्रस्तावी चमीन का निक्षिन करने के बाद नड़ा ने कहा कि पहले साल एम्स का डिजाइन तयार होगा उनने पताए कि डिजाइनिंग का काम देने से पहले उस फर्म का पिछला सारा रिकॉर्ड देखा जाएगा जिसके लिए कम से कम 5,000 कुरूपे का काम किया होना लाजमी है तथा इसके बाद संबंदित कंपनी की फाइनेशिल हैसियत देखी जाएगी तथा संबंदित फर्म की फाइनेशिल हैसियत कम से कम 1,000 कुरूपे की होनी चाहिए उनने का की मौझदत समय में अस्पतालों में साइंटिफिक और मौडरन फैसलिटी दी जा रही है इसके लिए एम्स को तयार करते समय हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है नडड़ ने का कि बलास्पूर में से वड़ी रैली बनी है मैं आपके माध्यम से आधर्णिय प्रधान मंत्री जी का पुना धन्यवाद देता हूं जिन्नोंने यह बिलास्पूर एम्स देकर हिमाचल प्रदेश की साथ लाग की जन्संक्या पर एक एम्स दिया है और एक छोटी सी जन्संक्या पर भी प्रदेश को इतनी बड़ी प्रदेश उपदेश रंदी शर्मा ने भाजपा कारेकर्टाओं को संबूदित किया वकेंद्रे स्वास्यमंत्री जगत प्रकाश नडगा कोटी पूरा में आने पर आभार व्यक्त किया आप सब जानते हैं कि जो दो साल पहले हम सब लोगों ने एक सपना देखा था कोटी पूरा राजपूरा पंचैतों के इस कशेतर में स्वास्थ्या सेवाओं का एक सबसे बड़ा स्थान एम्स को खुलवाने का वो सपना आज साकार हुआ है तो आदर निया स्वास्थ्या मंत्री शिरी जगत प्रकाश नड़ा जी के प्रयासों से साकार हुआ है इसलिए इसलिए मैं आपकी ओर से अपनी ओर से बिलासपूर हिमाचल प्रदेश की जनता की ओर से इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ इस सबसब पर रिकी राम कॉंडल तो पूरु मंत्री रूप सिंग ठाकूर भी मौजूद रहे भारती जनता पार्टी ने मंड़े के पड़ल मैदान में कॉंग्रेस की विजय से विकास रैली को पूरी तरह से असफल बताया है विजय पी का मानना है कि रैली से मात्र एक व्यक्ति को ही फायदा मिला है और वो है प्रदेश की मौजुदा मुख्य मंत्री वीरबदर सिंग ये बात भारती जनता पार्टी के प्रदेश कारिस्मिती के सदस्य वं मंडिशिला के पूर्बचिला ध्यक्षे जवाहर ठाकूर ने पतरकार वारता के दोरान कही जवाहर ठाकूर ने का कि रैली का पूरा फाइदा मात्र सी एम को ही मिला है जबकि मुख्य मंत्री की दौड में शामिल द्रंग से कॉंग्रिस के विधायक वप्रदेश सरकार में स्वस्ते मंत्री कॉल सिंग ठाकूर के चहरे का रंग उतर गया है जुहार ठाकूर ने का कि द्रंग से विधायक और मंत्री कॉल सिंग ठाकूर अब न तो मुख्य मंत्री की दोड़ में शामिल है और नहीं आने वाले समय में उन्हें मंत्री पद मिलने की सभाबना है साथी जवार ने का कि रैले से कॉल सिंग ठाकूर और मंडी के एदिहासी पड़र मैदान को नुकसान पहुंचा है जिसकी भरबाई भाजपा ने कॉंग्रेस को करने को का है साथी जवार्ठेकु ने का कि जिस प्रकार से मंडी के लोगों ने कॉंगरेस पार्टी को नकारा है उसी प्रकार द्रंग से कॉल सिंग को भी जनता आने वाले समय में नकारने वाली है मंडी में जो बिज्जा और विकास की जो रैली कॉंग्रस पार्टी ने की है वो का सारी रैली जो वो सफल रही है और इस रैली से सिर्फ प्रजेश के मुख्य मंतरी सिर्फ बीर वदर सिंग को लाब हुआ है और इस रैली के होने से मंडी को तो कुछ नहीं मिल पाया है लेकिन मंडी के हमारे बिरिष्ट नेता और जो भावी मुख्य मंतरी अपने आपको कहते हैं आज दिन अठाकर कॉल सिंग जी इस रैली से खासकर उनको नुक्सान हुआ और हमारा जो पड़र मैदान अब भी जिसम क्रोर रुपया सरकार ने खर्च किया है पड़र मदान को इसका नुक्सान हुआ है और मैं चाहूंगा कि पड़र मदान में जो नुक्सान हुआ इसके बरभाई कॉंगर्स पार्टी को करने चाहिए वही प्रदेश के स्वास्ते मंतरी वद्रग विधान सवा से विधाय कॉल सिंग ठाकूर की ओडियो सीडी पर बोलते हुए जवार ठाकूर ने कहा कि कॉल सिंग अकसर कहते हैं कि सीडी के पीछे भाजपा और उनके कुछ अपने लोगों का हाथ है तो क्यूं लोगों को बताई जाएगी और लोगों के सामने मंतरी की असलियत बताई जाएगी अकिकत है तो असलियत है उसको हम लोगों के बीच में इसको रखेंगे प्रदेश सरकार के मुख्याब रस्टचार के मामले में जमानत पर हैं उन्हें प्रदेश के नहीं बलकि सिर्फ अपने विकास की चिंता रहती है यह आरोब भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष एवब नैनादेवी विधानसवाक शित्र के विधायक रंधी शर्मा ने शिर्फ नैनादेवी विधानसवाक के तहत कबीर पंथी बस्ती बहल में सामुदाइक भवन के लोगार पन किया भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष एवब नैनादेवी विधानसवाक शित्र के विधायक रंधी शर्मा ने शिर्फ नैनादेवी विधानसवाक के तहत कबीर पंथी बस्ती बहल के 1,90,000 की राशी से निर्मित सामुदाइक भवन का लोगार पन किया इससे पुर बहल के कारेकरताओं वो युवाओं ने रंधी शर्मा का कारेकराम में पहुंचने पर जोड़दार स्वागत किया और बहल में लगबग सो बाइक सवार ने एक विशाल रेली निकाली इसके बाद रंधी शर्मा ने विदिवत रूप से पूजा अर्शना करने के बाद बहल गबीर पंथी बस्ती में करीब 1,90,000 की राशी से निर्मित सामुदाइक भवन को जनता को समर्पित किया जनतागो संबोधित करते हुए रंधी शर्मा ने कहा कि प्रदेश सरकार के मुख्या प्रस्टचार की मामले में जमानत पर हैं उन्हें प्रदेश के नहीं बलकी सिर्फ अपने विकास की चिंता रहती है उन निका कि जब जब प्रदेश में भाजपा की सरकार आती है ग्रामिन ख्षितर की योजनाएं बनती हैं पैसा ज्यादा आता है और विकास ज्यादा होता है लेकिन जब प्रदेश में कॉंग्रेस सरकार होती है तो विकास ठप हो जाता है रंधीर ने कहा कि भाजपा सरकार के पिछले कारेकाल में उन्होंने 63 क्रोड रुपे पीने के पाने की स्कीमों पर खर्च किये जो कि कॉंग्रेस पार्टी अपने कई कारेकालों में इतना पैसा खर्च नहीं कर पाई है कॉंग्रेस पार्टी के जैंडे में गाउं का विकास तरी इसलिए हूँ यह जोज में नहीं बढ़ाता मुझे आपने पांच साल का मौका दिया जब हमारी सरकार थी प्रेसर क्रोड पर पीने के पानी की स्कीमों पर खर्चा कॉंग्रेस की सरकारों का सारे का सारा जोड़े वो सारा जोड़ कर दी टेसर क्रोड में बन यहां रुकते हैं छोड़े से ब्रेक के लिए चलद हासिर होंगे आप देखते रहिए के चैनल 1st Nursing College of Mandi Town, Sampati Devi Memorial College of Nursing, recognized by HPE Government and HPE Nurses Regitation Council, approved by Indian Nursing Council, New Delhi, admission start for BSc Nursing duration 4 years, eligibility criteria plus 2, medical with 45%, few seats are weekend in state quota, special scholarship for SC, ST and OVC candidates, So please contact Sampati Devi Memorial College of Nursing, BPO Bichni, District Mandi, Himachal Pradesh Himachal में राजदितिक गदिविधियां तेच हो गई हैं, विविन राजदितिक दलों ने आगामी हिमाचल में होने वाले चुनाबों में दस्तक देना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में पंजाब में अपनी सत्तक हो जाने के बाद अकाली दल बादल ने भी हिमाचल की ओरूप करना शुरू कर दिया है वही नालागड विधान सबक शेत्र में अकाली दल बादल की हिमाचल एकाई के प्रदेश अध्यक्ष दलजी सिंग भींडर दौरा नालागड के मत्ताताओं से संपर्क चुनाब लडने के संकेत दिये गए इस दुरान उन्होंने दावा किया कि अकाली दल बादल ने अपने सिख बाहुले क्षेत्रों में सर्वे किया और उसकी रिपोर्ट पार्टी अधेश सुख्वीर बादल को सौंपती है पार्टी दौरा करवाये गए सर्वे के मताबिक हिमाचल में छे सीटों पर भारती जनता पार्टी के सा समझोते के तहर चुनाब लडने का दावा करेगी उन्होंने यहां तक कह दिये कि अगर पार्टी उनको चुनाव लड़ने का टिकेट नहीं देगी तो विजनता किस योग से चुनाव लड़ेंगे हम जो अगामी दिनों में नालागर विधानसवा क्शेतर की चुनाव आ रहे हैं उसके समंद में अपना चुनाव प्रचार हम कर रहे हैं लोगों के घर घर जाके हम अपनी बात उनसे शेर कर रहे हैं और उन्हें अपने हक में वोट करने के लिए और हमारी स्पोर्ट करने के लिए हम उन्हें अगरा कर रहे हैं बिंती कर रहे हैं जो के बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस जो लोगों द्वारा इसमें हमें दिया गया है क्योंकि पिछले पांच वर्ष से नालागड विधानसवा क्षेतर का जो विकास है वो पूरुन तोर से ठप पड़ा है चाहे इसमें कोई हिमाचल सरकार का चेर्मेन है या यहां का कुछ विधायक है किसी द्वारा भी हमारे नालागड क्षेतर की जो मूल भूत से विधाएं हैं उनके उपर बिलकुल ध्यान नहीं दिया गया उन्हों निपताय कि जिन्च छे सीटों पर दावा किया जाएगा उसमें जिला सोलन के नालागड जिला सिर मौर पोंटा साहिब जिला उना दधा कांगडा की कुछ सीटेंस शामिल है इस अबसर पर उन्होंने नालागड विधान सवक्षेतर की मौजुदा सरकार पर अंदेखी का आरूप बिलगाया और कहा कि नालागड विधान सवक्षेतर हर क्षेतर में पिछड़ा है नालागड का विकास करवाने में स्थानी विधायक नाकाम सावित हुआ है जितनी सीटें वो लेकर देंगे उन पे हमारे Candidate उतरेंगे। कौन-कौन सी सीटें होगी यह? जैसे डिस्टिक उनना है, डिस्टिक सोलना है, डिस्टिक सिर्मावर है, इसे डिस्टिक कांगडा है, इन सब जिलों में अलग-लग कंसिचुएंसिज में हमारे 10-11 सीटों पे सर्वे जो हमने करके दिया है और उन पे जो पार्टी के अधियक सरदार सुख्वीर सिंगी बादल जो फैसला लेंगे उसके उनसार हम इन सीटों पे अपने कंडिड़े टुतारेंगे के चैनल के लिए नालगर से इननलाल ठाकुर की रिपोर्ट हमिपूर नगरपरशद के वार नमबर आठ में पिछले कई महीनों से पेजल समस्या गहराई हुई है लेकिन आई पेच विभाग के अभगत करवाने के बाब जूद भी समस्या का निदार नहीं हो सका है बार वार आसवाशन मिलने के बाद भी समस्या हल ना होने पर आज दर्जनों लोगों ने आई पेच विभाग हमिर्पूर में आकर चीफ इंजिनेर को ग्यापन सौंप कर समस्या को हल करने की गुहर गई है वार नमबर आठ के निवासी बवश्रमा ने बताया कि एक साल से वार में पानी की समस्या बनी हुई है और लोगों को पेचल के लिए यहाँ भाँ भटतना पड़ रहा है उन्हों निबदाय की कई बार विभाग को भी बताया गया है लेकिन समस्या हल नहीं हुई है उन्हों निबदाय की अधिकारी भी केवल आसवाशन ही दे रहे हैं और पाइपे ना होने का रोना रो रहे हैं जिससे ग्रामिन बहुत परिशान है वही एक अन्य निबास्ती अजय ने बताया की कई कई दिनों बार पेजल आप उर्दी दी जाती है और इस कान लोग पाने के लिए यहाँ वाँ भटकते हैं उन्हों ने बताया की आई पेच भाग की कारुजारे के कान लोग बहुत परिशान है तो दो दिन पान चोड़ते हैं तीस दिन नी चोड़ते हैं बाने की टाइमिक आई रहा है और अब चैब यह एक और ब्रिक का मिलते हैं ब्रिक के बाद महाजन संस एंटरप्राइजिस यहाँ आपको मिलेगी कम्प्लीट रेंज ओफ फोसेक्ट एंड सेंटनली ओफ चैल एंड हाइंड वेर एंड कम्प्लीट रेंज ओफ एशियन मॉडूलर कीचन इसके अलावा यहाँ PVC पैनलिंग, Fancy PVC and Wooden Doors, Fancy Hardware, Johnson Curtain Blinds and Marshalls Fall Paper बोर्ड, प्लाई, माइका and complete range of other house material की विस्तित रेंज भी उपलब्द है बेतर खरिदारी के लिए चरूर परधारे, महाजन संस, Enterprises, NH21, बोचपूर, बाजार, नियर बस्टैंड, सुदनगर, हिमाचर प्रदेश मंडी योग कॉंग्रेस के महासचे वीर भार्धवाज ने प्रेस में जारी बया में कहा कि सराज के विधायक लोगों को गुम्रा कर रहे है कि सराज में विकास नहीं हुआ है उनुने ने का कि मुख्यमंत्री वीरबदर सिंग ने सराज में एतिहासिक विकास कारे किये हैं और विकास के बल पर कॉंग्रेस विधानसवा चुनावों में जीत तरश करेगी और वीरबदर सिंग 7 वी बार मुख्यमंत्री बनेगे राज बिदान सवा क्षेतर में माननीय मुखे मंत्री राजा बीर वदर सिंग जिन ने एत्यासित कारे किये हैं मैं जिसमें जिंजायवी में एसदेम में दफ्थर दिया थाना च्छात्री बैलिट में सब तसील हैं तक्सीर्षाम कारे माननीय मुखे मंत्राज भी वदर सिंग जस्ठidan जृवा Om देञा वह संचे लोग ने यह होगा कि कि इस स्थानी विधायिक अरगा cholな मागर हम यह कहना चाहेंगे कि मुख्य मंतरी की तो बाद की बाते वह दुमल जी और मोदी साब या दुमल साब से प्रमिशन ले बात करने की और सराज के लोगों गुमरा कर रहें कि में मुख्य मंतरी बनुगा निशित तर पर जो है सराज से कंगर्स पार्टी का विधाइक बनेगा चेत्राम ठाकुर जो है वहां का प्रती निद्रतू कर रहे हैं और महाचल परदेश में जो आए 101 प्रतिशा जो है बीरभदर सिंग की सरकार बनेगी और साथवी बार बीरभदर सिंग जी मुख्य मंतरी बनेगे यह हमको पिछली रैली में देखने के लिए मिला हमीरपूर जीला भर में बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान के तहट आगामी छे दिनों तक गाउं गाउं जाकर लोगों को जागुरता संदेश पहुंचाया जाएगा ताकि जीला में लिंग अनुपात को सुधारा जा सके जागुरता रैली के दरौन महिलाओं ने हातों में तक्तियां लेकर पूरे वाजार में रैली निकाली और बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान का संदेश दिया वहीं CDPO कल्यान सिंग ने बताय कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान के तहत लोगों को जागरू करने का कारिक्रम किया जा रहा है ताकि लिंगानुपात को सुधारा जा सके और लिंग चांचना करवाने के लिए लोगों को जागरू किया जा रहा है उनने पताय कि आगामी छे दिनों तक लगातार अभियान के तहत काम करके गाउं गाउं में चागुत्ता की अलग जिगाई जाएगी पहुंचाई और लोगों ने ये शफ्त लिए कि हम लिंग जांच जो है वो नहीं करवाएंगे पुरो रूप से इसको प्रतीबंद लगाएंगे और अपने बेटियों को गर्व में मादने का कोई भी जो है जो चांच भी के लेंगे पूरे लोगों को सब्द दिलेंगे घ जो है नव भर्व की बेटियों का अपनान को गर्वाएंगे जो चलेगा और पूरा तनमयता से पूरा समर्पन से पूरी टीम जो है लोगों के वीच में जाकर इस अपनान का जो है वो संदेश को चाहेंगे और लिंगा नुपाद जो है इसमें सत प्रतिसत सुधार लाने क जागुता रेली में महिला मंडल सदस्य पंचायत प्रतितियों के अलावा समा से भी संस्थाओं के सदस्यों ने भी भाग लिया ब्यूर्पोर्ट के शेनल यहां रुकते हैं एक और ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला यूही चारी रहेगा आप दिखते रहिए के शेनल नड़ने कोठीपुरा में प्रस्तावित एम्स के निर्मान थलका किया निरिक्षन का 48 महीनों में बनकर सया हुज़ायका एम्स बीजेपी ने कॉंग्रेस की रेली को बताया असफ़र जवार भाकुर कंसार सिर्फ सीएम को मिला रेली का फायदा कॉल्स की ओडियो सिटी पर जांच की उठाई मांग हमीरपूर के वार नमबर आठ में कई महीनों से गहरा आईपेच अल समस्या दर्जनों लोगों ने आईपेच रिभाग को सौपात किया पर जवार समस्या को जल दूर करने की लगाई कुहार और मंडी में शूर हुई स्पेक्टेक्रा की जुनियर रास्टे प्रत्योगिता देश के 27 राजियों के लगपस के 57 की लाड़ी ले रहे हैं भाग दिसी मंडी ने किया प्रत्योगिता का शुभारम हुआ हुआ है